नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जेएसएससी परीक्षा में परीक्षा लेने वाली कंपनी के मालिक ने लीक किया प्रश्न पत्र। Jharkhand में तीन जुलाई को हुई कनीय अभियंता नियुक्ति परीक्षा लेने वाली कंपनी बिनसिस के मालिक अरुण कुमार ने ही प्रश्न पत्र लीक किया। इसके एवज में पचहत्तर अभ्यर्थियों से बीस बीस लाख रुपए लिए गए। यह खुलासा पटना से गिरफ्तार गिरोह के सदस्य अभिषेक ने रविवार को रांची पुलिस के समक्ष किया। उसने कहा है कि 20 लाख रुपए में से 15 लाख रुपए अरुण को मिले, शेष बचे 5 लाख रुपए उसे अमित और अन्य को मिले हैं। उसने बताया कि 2 जुलाई को टोकन मनी देने पर अभ्यर्थियों को लैपटॉप पर उत्तर दे दिया गया था और उसके बाद उन्हें परीक्षा सेंटर पर पहुंचा दिया गया। उसमें चार छात्र ऐसे थे जिन्होंने टोकन मनी और मार्कशीट जमा नहीं की थी, तो उन्हें आंसर शीट नहीं दी गई थी। उन्होंने ही जेएसएससी अध्यक्ष को प्रश्न पत्र लीक होने की जानकारी दी थी। बाद में जेएसएससी के अध्यक्ष ने इसकी जानकारी एसएसपी को दी है। Jharkhand की पांच नेशनल कॉरिडोर की परियोजनाएं फंसी। किसी भी राज्य के विकास के लिए अच्छी सड़कों का होना अति आवश्यक है। परिवहन सुविधा सुव्यवस्थित होने से सरकार के राजस्व में वृद्धि होती है, वहीं आम लोगों को प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलता है। दूसरी ओर Jharkhand में एनएचएआई की पांच नेशनल कॉरिडोर परियोजनाएं कहीं जमीन के कारण तो कहीं फॉरेस्ट क्लियरेंस के कारण लंबित हैं। Cm Hemant सोरेन के समक्ष इस मामले को लेकर प्रेजेंटेशन दिया गया। उन्होंने मामले की गंभीरता को समझते हुए तत्काल संबंधित अधिकारियों को इस दिशा निर्देश में तेजी से काम करने का निर्देश दिया ताकि सड़क की परियोजनाएं पूरी हो सके। ये सभी सड़कें आर्थिक गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए बनाई जा रही है। रजरप्पा मंदिर के पुजारी रंजीत पंडा का हृदय गति से निधन। शक्तिपीठ रजरप्पा मां छिन्नमस्तिका मंदिर के पुजारी रंजीत पंडा चौवन वर्षीय का सोमवार को सुबह हृदय गति रुकने से निधन हो गया। उनके निधन से शोक की लहर दौड़ गई है। जानकारी के मुताबिक रविवार की देर शाम को रामगढ़ शहर के पतरातू बस्ती स्थित आवास में उनका दिल का दौरा पड़ गया। स्वजनों ने अफरा तफरी में उन्हें इलाज के लिए इरबा Ranchi स्थित मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया, जहां इलाज के क्रम में आज सुबह करीब छह बजे उनका निधन हो गया। उनके पार्थिव शरीर को Ranchi से गोला के हेंसापोड़ा स्थित पैतृक निवास लाया जा रहा है। उनका अंतिम संस्कार हेसापोड़ा स्थित मुक्ति धाम में किया जाएगा। मोरहाबादी में गैंगवार व कालू लामा की हत्या में शामिल शूटर सोनू गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के हाई सिक्योरिटी जोन मोरहाबादी में गैंगवार व कालू लामा की हत्या सहित नौ मामलों में वांछित लव कुश शर्मा गैंग के शूटर सोनू शर्मा उर्फ अमित शर्मा उर्फ चम्हा को पुलिस ने चतरा से गिरफ्तार कर लिया है। वो मूल रूप से बिहार के गया जिले के कोतवाली थाना क्षेत्र का रहने वाले हैं। Ranchi में बरियातू थाना क्षेत्र के कुसुम बिहार रोड नंबर सात में रहता था।
27 जनवरी को मोराबादी में दिन दहाड़े कालू लामा की हत्या के बाद सोनू शर्मा भागकर पटना चला गया था। वहां एक दो दिन रुकने के बाद लगातार ठिकाने बदलता रहा। पुलिस से बचने के लिए आठ माह में सोनू शर्मा प्रत्येक दिन ठिकाना बदलता रहा। शारदीय नवरात्र आज से शुरू। मां भद्रकाली मंदिर परिसर में सोमवार को पूरे विधि विधान पूर्वक शारदीय नवरात्र के कलश की स्थापना की गई। इस दौरान माता के दरबार भक्तों के जयकारे से गुंजमय होता रहा। नवरात्र के प्रथम दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालु माता के दरबार में पूजा अर्चना करने को पहुंचे थे। मंदिर परिसर में शारदीय नवरात्र का कलश स्थापना से पूर्व अहले सुबह मां भद्रकाली की श्रृंगार पूजा हुई। माता की प्रतिमा को मां दुर्गा के प्रथम स्वरूप शैलपुत्री का रूप दिया गया। तत्पश्चात घी के दिए व कपूर से माता की महाआरती उतारी गई। श्रृंगार पूजा के वक्त मंदिर परिसर में उपस्थित भक्तों का रोम रोम पुजारियों के मंत्रोच्चारण से पुलकित होता रहा। Jharkhand में पाँच दिनों तक बारिश। Jharkhand की राजधानी रांची समेत कई जिलों में रविवार को मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई। वहीं रांची में सोमवार के दिन सुबह से ही आसमान में घने बादल छाए हुए हैं। मौसम विभाग ने बताया है कि अगले पाँच दिनों तक हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हो सकती है। इसको लेकर विभाग की ओर से अलर्ट जारी कर दिया गया है। रविवार को रांची में पंद्रह मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि जमशेदपुर में तीन मिलीमीटर और मेदिनीनगर मौसम सामान्य रहा। रांची में रविवार को अधिकतम तापमान उनतीस पॉइंट आठ डिग्री और न्यूनतम तेईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अक्टूबर में 12 दिन बैंक रहेंगे बंद। अक्टूबर का महीना छुट्टियों के लिए पहचाना जाता है। इस साल अक्टूबर महीने में सबसे अधिक त्यौहार है। खास बात यह है कि इस साल अक्टूबर महीने में दुर्गा पूजा, दशहरा और काली पूजा जैसे बड़े त्यौहार एक महीने में ही हैं, जिसके कारण अक्टूबर महीने में बैंक 12 दिनों तक बंद रहेगा। इससे बैंक के संबंधित कार्य बाधित हो सकते हैं। यूनियन बैंक एमएलए सिंह ने बताया है कि बैंक बंद होने से सबसे अधिक बैंकिंग सेक्टर से जुड़े लोगों और स्टूडेंट वर्ग को परेशानी उठानी पड़ सकती है। भारत के अलग अलग शहरों में 12 दिन बैंक के लिए कर्मचारियों की छुट्टी रहेगी। आरबीआई ने अक्टूबर 2022 में पड़ने वाली बैंक छुट्टियों की लिस्ट को जारी कर दी है। अनुबंध पर नौकरी करने वालों के लिए खुशखबरी। Jharkhand में सरकारी नौकरी में अनुबंध पर बहाल होने वाले कर्मियों के लिए बड़ी राहत मिलने की सूचना सामने आ रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के ताज़ा फैसले के मुताबिक इन्हें Jharkhand के ही किसी संस्थान से मैट्रिक और इंटर होने की अनिवार्यता से मुक्ति कर दी गई है। दरअसल राज्य सरकार ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से तृतीय श्रेणी के पदों पर होने वाली बहाली में सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand के शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक व इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया है। इन नियम से बड़े पैमाने पर Jharkhand के युवाओं को रोजगार से जोड़ने की कवायद की गई है।
Jharkhand के इंटर कॉलेज शिक्षकों की नहीं बनेगी सेवा शर्त नियमावली। राज्य में इंटर कॉलेज शिक्षक व कर्मियों के लिए शिक्षा विभाग सेवा शर्त नियमावली नहीं बनाएगी। नियमावली को लेकर बनाए गए ड्राफ्ट को शिक्षा विभाग ने निरस्त कर दिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में पत्र जारी कर दिया गया है। विभाग द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि अस्थायी प्रस्वीकृति प्राप्त इंटरमीडिएट कॉलेज एवं राज्य सरकार से स्थापना अनुमति प्राप्त इंटर कॉलेज के कर्मचारी सरकारी सेवक नहीं हैं। ऐसे में इस कोटि के कॉलेज के कर्मियों के लिए सेवा शर्त नियमावली बनाना सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है। ऐसे में इसको लेकर शुरू की गई प्रक्रिया को निरस्त किया जाता है। नक्सलियों के विरोध के बावजूद भी डिजिटल स्ट्राइक करने में जुटी Jharkhand पुलिस। गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड स्थित कुरुमगढ़ थाना इलाके में नक्सलियों के विरोध के बावजूद प्रशासन मोबाइल टावर लगाने में जुटा है। तीस वर्षों से नक्सली इस क्षेत्र के विकास में बाधा बने हुए हैं। मोबाइल टावर भी लगाने नहीं दे रहे, इसलिए प्रशासन ने मोबाइल टावर लगाकर नक्सलियों को मुंहतोड़ जवाब देने जा रहा है। कुरुमगढ़ थाना क्षेत्र के छह स्थानों पर एयरटेल कंपनी का मोबाइल टावर लगाया जा रहा है। टावर लगाने के बाद सेवा शुरू हो जाने के साथ ही नक्सल प्रभावित जंगली और पहाड़ी क्षेत्रों में डिजिटल युग की ओर बढ़ेगा। मोबाइल टावर लगने से क्षेत्र में लोगों में खुशी है। उक्त क्षेत्र में कई बड़ी समस्याओं में से एक बड़ी समस्या नेटवर्क की है। नेटवर्क के अभाव में राशन कार्डधारियों को समय पर राशन भी नहीं मिल पाता है। देवघर में दुर्गा पूजा में मंचलों पर विशेष निगरानी। दुर्गा पूजा को लेकर नगर थाना परिसर में रविवार शांति समिति की बैठक सीओ मोतीलाल हेम्ब्रम की अध्यक्षता में हुई। बैठक में उपस्थित सभी समुदाय के लोग व विभिन्न पूजा समिति के अध्यक्षों ने हिस्सा लिया। इस दौरान नगर थाना प्रभारी नागेंद्र कुमार मंडल ने बताया है कि नगर थाना क्षेत्र में पर्याप्त संख्या में पुलिस बलों को ड्यूटी लगाई जाएगी। चप्पे चप्पे पर पुलिस की नजर रहेगी। मंचलों व पॉकेटमारों पर विशेष निगरानी रखी जाएगी। शहर में 50 से अधिक पुलिस पदाधिकारी व कर्मी तैनात सादे लिबाज में की जाएगी। दूसरी पूजा से सादे लिबाज में पुलिस पदाधिकारी व कर्मी की ड्यूटी लगा दी जाएगी। आम लोग किसी भी प्रकार की सूचना कंट्रोल रूम को भी दे सकते हैं। प्राथमिक शिक्षकों का 11 अक्टूबर से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन। Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के राज्य इकाई की बैठक संघ भवन शिक्षक सर्वोदय आश्रम सुखदेव नगर Ranchi में आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष राजेश शुक्ला एवं संचालन प्रदेश महासचिव निखिल मंडल ने किया। बैठक में राज्य के सभी जिलों से आए हुए प्रतिनिधियों ने शिक्षकों की समस्याओं की ओर संगठन का ध्यान आकृष्ट कराया। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि राज्य संगठन का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा सचिव एवं मुख्यमंत्री से मुलाकात कर शिक्षक समस्याओं के समाधान हेतु वार्ता करेंगे। तत्पश्चात शिक्षक समस्या का समाधान नहीं होने पर 11 अक्टूबर से सचिवालय के समक्ष अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.